माई हाँ ड्रेगो आपने मुझे बुलाया? हाँ बुलाया ड्रेगो जो तुम उस दिन दवाई लाय थे वो मुझे दुबारा चाहिए लेकिन माई वो दवाई तो मैं परसों लाया था और दुकांदर भी कह रहा था कि डॉक्तर के नुस्के के बिना वो दवाई दुबारा नहीं दुगा ओ हो तुम थोड़े पैसे उसे जादा देदो वो तुम्हें दवाई देगा मुझे वो दवाई चाहिए अभी इसी वक्त जाओ लेकिन माई उसने बहस मत करो मुझे वो दवाई चाहिए जाकर लेकर आओ माई एप जो पिलो इतना खऴ आए ये शोप इतना ख़़दा ये शोप नहीं माई आपको तो पसंद नहीं आपको तो पसंद नहीं आपकी तब्यत के लिए अच्छा ले लीजे लेलीजे वो दो तुम क्या समझती हो? मैं नहीं क्या थे जार प्लाना चारही हो? तेखो टीटा, मैं तुमारी चाल से बाकिफ हो चुकी हूँ मेरे कमर जरुर तूट गई है मंगल मैं देच बगती हूँ, तुम में जीते जी तुम कमी कामया भी हो सकती अजीत! गुड मॉनिंग डानॉर्ण गुड मॉनिंग डॉक्टर साब कैसी है आप? डॉक्टर साब, आप मुझे कोई दवाई क्यू नहीं देते है? मुझे यकीन हो गया है, कि मेरे सूप में जहर मिलाय जा रहा है इससे अच्छी दवाई मैं आपको नहीं दे सकता अगर आपको मेरी बात का यकीन नहीं है तो आप इसे खुद पीकर देखिए ये तो कड़वा है ये तो बहुत अच्छा है आज तू टीटा ने कमाल कर दिया हाँ, कमाल तो किया है उसने डॉना, मैं आपसे कई दिनों से एक बात कहना चाहता है टीटा और मैं शादी करने वादे है अच्छा और हम आपके ठीक होने का इंतदार करें या मेरे मरने का क्यों ऐसी बाते करती हैं आप डॉक्टर साहब मैंने उस दिन जब आप दोनों को देखा मैं उसी वक्त समझ गई थी मगर टीटा इस बात को बहुत हो भी जानती है कि हमारे खांदान में उसको शादी करने की इजाज़त नहीं है जाना हम आपके इजाज़त नहीं आपका आशिरवाद चाहते है डॉक्टर साहब अब मुझे डॉक्टर की ज़रूत नहीं है बैतर इसी में कि आप अप यहां न आएं और टीटा भी ठीक हो चुकी है ठीक है आप गुस्ता मत होईए पहले आप ठीक हो जाएए फिर बाद में बात करें मैं आप से एक बात कहना चाहते हूँ आज से टीटा मेरा खाना नहीं बनाएगी आप जाते जाते चेंचा से कह दीजिएगा खाना वो मेरा बनाएगी चेंचा खुद अभी ठीक कहां होई है डान उसे तो अपना ही होश नहीं तो ठीक है आप किसी नौकरानी का इंतजाम करा दीजिए ठीक इंतिजाम तो मैं कर दूँगा बस आपसे एक एक उजारिश है अपने शक को जहर मत बनने दीजिए राव हम सब आपको ठीक देखना चाहते हैं आपकी बहुत इज़त करते हैं ठीक है अब आप जा सकते हैं ठीक है आप आराम कीजिए अब आराम कीजिए राव